अस्सलाम वालेकुम dear learners, potential entrepreneurs and entrepreneurs in action. हम बात कर रहे हैं इस वीडियो में Entrepreneurship Ecosystem की। इस कोर्स के बिल्कुल आगाज़ में अगर आपको याद हो, हमने आपसे कुछ इंडेक्सेस के स्कोर शेयर किए थे। हम आपको ये बताना चाह रहे थे कि Entrepreneurship एक इकोनॉमिक डेवलपमेंट प्रोसेस में अपना क्या रोल प्ले करता है और कंट्री वाइज और रीजन वाइज क्या सूरत हाल है, और उसके अलावा ये कि हम कहाँ खड़े हैं as compare to our neighbouring countries. Entrepreneurship ecosystem की बात गाहे बगाहे मुख्तलिफ वीडियोज़ में हम करते रहे हैं, बिकॉज़ ये इतना अहम टॉपिक है कि इसको इन डिटेल देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसी एक टॉपिक को मल्टीपल वीडियोस में डिस्कस करते हुए at the end of this course हम दोबारा इसलिए बात कर रहे हैं इस इसके ऊपर, बिकॉज़ अब जबकि आप समझ चुके हैं कि Entrepreneurship है क्या, एंटरप्रेन्योर क्या होता है, उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं, किस किस तरह से आप एंटरप्रेन्योर बन सकते हैं। अगर नंबर एक आपको मैनेजमेंट को देखना है तो स्ट्रेटेजिकली मैनेज मैनेजेरियल अफेयर्स को आप कैसे देख सकते हैं, क्योंकि आपको एंटरप्रेन्योर तो ऑल इन ऑल होता है। अगर आपको मार्केटिंग एफर्ट्स करनी है तो मार्केटिंग में आपकी प्रोडक्ट हो, प्राइस हो, प्लेस हो, प्रमोशन हो, किस तरह से उन चीज़ों को देखना है, अपनी फाइनेंशियल मैनेजमेंट को किस तरह से आपने मेंटेन करना है, चलाना है, देखना है, उसके बीच में ब्रांडिंग क्या है, उसके बीच में हमने आपको बहुत से एंटरप्रेन्योर्स से मिलवाया, उनसे प्रैक्टिकल इंसाइट्स दी। उसके बाद फिर दोबारा हम आ रहे हैं अपने टॉपिक के ऊपर, दैट इज़ Entrepreneurship Ecosystem. उसकी वजह यह है कि ये सारी प्रैक्टिसेस, ये सारी की सारी डिटेल्स जो हमने आपको कोर्स के शुरू में बताई हैं, अब आपने इसको ऑपरेट करना है Entrepreneurial Ecosystem के अंदर। अब थोड़ी डिटेल में चले जाते हैं। डिटेल में इस तरह से कि एक इकोसिस्टम बेसिकली होता क्या है। अगर आप इंटरनेट पे जाएंगे तो ये एक डेफिनेशन आपको कॉमनली हर सोर्स पे मिलेगी कि इकोसिस्टम क्या है। A community of living organisms in conjunction with non living components of their environment interacting as a system. आप और आपके माहौल के अंदर जितनी भी चीज़ें हैं वो लिविंग हैं, वो नॉन लिविंग हैं, आप उनके साथ जिस तरह एक अपनी इंटरएक्शन करते हैं, इंटीग्रेट करते हैं अपने आप को सिस्टम के साथ और सिस्टम आपके साथ, इट्स कॉल्ड एन इकोसिस्टम, एक पूरा ब्रॉड इकोसिस्टम। उसके अलावा इस एक जो है जिसे कहते हैं ना Global Entrepreneurship and Development Institute, J E D I, J E D I जो है उसने भी अपने रिपोर्ट के अंदर, और उसी की रिपोर्ट से हमने आपसे स्टेटिस्टिक्स शेयर किए थे लेटेस्ट, ठीक है। उन्होंने अपनी रिपोर्ट में क्या लिखा हुआ है इकोसिस्टम के बारे में, a system which is organized in a set of interacting and interdependent Subsystems that function together as a whole to achieve a single purpose. यानी एक बड़ा सिस्टम होगा, उसके अंदर छोटे छोटे सब सिस्टम्स होंगे, वो सब सिस्टम्स एक दूसरे के साथ इंटीग्रेट करेंगे और वो इंटीग्रेशन एक ख़ास मकसद के लिए होगी। सादा लफ्ज़ों में क्या कहते हैं, मिसाल के तौर पे एक मुल्क है, उस मुल्क के मुख्तलिफ सूबे हैं, उस सूबों के मुख्तलिफ शहर हैं, शहर के अंदर मुख्तलिफ गाँव हैं, छोटे छोटे इलाके हैं, उनके अंदर लोग रहते हैं, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं, हॉस्पिटल्स हैं, गवर्नमेंट के इंस्टीट्यूशंस हैं, रोड हैं, सड़कें हैं, जंगलात हैं, आ, उसके अलावा एक हमारा सिस्टम है, कल्चरल वैल्यूज़ हैं। ये सारे छोटे छोटे सब सिस्टम्स हैं, ये सारे एक दूसरे के साथ इंटीग्रेट कर रहे हैं, कॉन्फ़िगर कर रहे हैं। ये इंटीग्रेशन और कॉन्फ़िगरेशन ऑफ जो रिसोर्सेज हो रही है, बेसिकली ये आपकी और मेरी ज़िंदगी का पहिया चलाती है। Uh, मेरे इर्द गिर्द एक पूरा एनवायरनमेंट है which is recording this video. उसके अलावा we are linked with the university, उसके अलावा we are linked with the other faculty members, उसके अलावा हमने ऑन्टरप्रनोर्स को भी अपने साथ इनवाइट किया, uh, उसके अलावा we are living in a society जहाँ से हम आपके लिए एग्जांपल्स लेकर आ रहे हैं। फिर we are living in a certain city, वहाँ का कल्चर, फिर हम आपको Lahore chamber of commerce industry में लेके जाएंगे, वहाँ के बिजनेसमैन की पर्टिकुलर इश्यूज़, यानी आप एक्सपैंड करते चले जाएं और ये एक्सपेंशन जो है ये कंट्री से बाहर निकल के यहाँ तक के, कि पूरी दुनिया या ग्लोबल विलेज जो है वहाँ तक चली जाती है। These all are the sub systems and they are connected with each other. आप एक का सिरा दूसरे से काट ही नहीं सकते। So you are working in an ecosystem. Report में ये ई डी आई ने और क्या लिखा है, in general ecosystem is a purposeful collaborating network of dynamic interacting systems and subsystems that have an ever changing set of dependencies within a given context. एक ख़ास कॉन्टेक्स्ट होगा, उस ख़ास कॉन्टेक्स्ट के अंदर आप ऑपरेट कर रहे होंगे। डायनामिक का मतलब है कि सब सिस्टम्स अपने आप को बदलते रहते हैं, इम्प्रूव करते रहते हैं, और इसी एवर चेंजिंग एनवायरनमेंट के अंदर, इसी इकोसिस्टम के अंदर आपके बिजनेस ने ऑपरेट करना है। Now see how complex it is to you know do a business. इन्होंने अपनी रिपोर्ट में डिफाइन किया है इकोसिस्टम को as entrepreneurial ecosystem at socio economic level having properties of self-organization, scalability and sustainability as dynamic, institutionally embedded interaction between entrepreneurial attitudes, abilities, aspirations by individual, which drives the allocation of resources through the creation and operation of new venture. लंबी चौड़ी डेफिनेशन है, ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। सादे से लफ्ज़ों में अगर आप अपनी स्क्रीन पे इस छोटे से फिगर को देखें जो मैंने इसी रिपोर्ट से लिया है, तो आपको ये कॉम्प्लेक्स डेफिनेशन आसान लगना शुरू हो जाएगी। आप एक एंटरप्रेन्योर हैं, आपके पास अपनी एबिलिटी है, आपके पास आपका सर्टन एटीट्यूड है, आपके पास इर्द गिर्द की एस्पिरेशंस हैं, सक्सेस स्टोरीज़ हैं। इसी स्टोरी में रहते हुए आपने अपना business, entrepreneurial trial and error dynamic system, अपना बिजनेस करना है जिसमें आप कुछ अच्छे कुछ गलत फैसले करेंगे। सो हिट एंड ट्रायल चलता रहेगा। कभी इंडस्ट्री की बात आपको समझ में नहीं आएगी, कभी इंडस्ट्री को आपकी प्रोडक्ट समझ में नहीं आएगी, कब-, कभी कस्टमर को आपकी प्रोडक्ट समझ में नहीं आएगी। सो ये डायनामिक का मतलब है कि हर रोज़ एक नया दिन, एक नया फैसला, एक नई एंटरप्रेन्योरियल एक्टिविटी। उसके इर्द गिर्द आपके पास माहौल होगा जिसमें आप ऑपरेट कर रहे होंगे। वो आपके मार्केट स्ट्रक्चर है, वो आपके इर्द गिर्द का इंफ्रास्ट्रक्चर है, रोड्स हैं, कोई रिसर्च एंड डेवलपमेंट की एक्टिविटी हो रही है तो वो है, आपके बैंक्स, फाइनेंशियल सेक्टर जिससे आपने लोन लेना है, अपने पेमेंट्स करनी है अपने सप्लायर्स को, आपका कॉरपोरेट सेक्टर, आपकी गवर्नमेंट जिसने आपके लिए पॉलिसी डिज़ाइन करनी है बीइंग एन एंटरप्रेन्योर। जिस तरह आजकल गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा जोर दे रही है कि जो यंग एंटरप्रेन्योर, जो यंग जनरेशन है उसको सिर्फ जॉब सीकिंग की बजाय जॉब क्रिएटिंग की तरफ भी आना चाहिए, तो उनको एंटरप्रेन्योर बनना चाहिए। और आपका एजुकेशन सिस्टम, ये सारा का सारा इर्द गिर्द आपके एक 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 इन्वायरमेंट, एक फ्रेमवर्क बनाता है जिसके अंदर रहते हुए आपने अपना बिजनेस करना है। सो, और ये डायनामिक है और ये सब सिस्टम्स हैं। Market structure is a sub system, infrastructure is a sub system, R and D is a sub system, financial sector is a sub system, लेकिन ये सारे एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं और जुड़ के बेसिकली ये आपके लिए एक पूरा अनेबलिंग एनवायरनमेंट क्रिएट कर रहे हैं जहाँ पर आपका बिजनेस कारोबार करेगा। अगर आपको याद हो शुरू की वीडियोस के अंदर जहाँ पर हमने आपसे स्कोर्स शेयर किए थे, जिसमें हमने बताया था कि और ग्लोबल Entrepreneurship इंडेक्स में पाकिस्तान और पाकिस्तान की नेबरिंग कंट्रीज़ और रीजनली हम किस तरह से परफॉर्म कर रहे हैं, तो आपको याद होगा इकोसिस्टम के चौदह पिलर्स थे जो कि ग्लोबल Entrepreneurship इंडेक्स में हमने डिस्कस किए थे। वो चौदह पिलर्स आपकी स्क्रीन पर आपको नज़र आ रहे होंगे। Opportunity perception, startup skills, risk acceptance, networking, cultural support, opportunity startup, technology absorption, human capital, competition, product innovation, process innovation, high growth, internationalization and risk capital. So this is basically an ecosystem. Ecosystem को मुख्तलिफ रिसर्चर्स ने मुख्तलिफ तरीक़ों से डिफ़ाइन किया हुआ है, लेकिन आपको उनकी जो कुछ कॉमन ग्राउंड्स हर जगह पर नज़र आ जाएंगी। इसी तरह जेम ने, ग्लोबल Entrepreneurship मॉनिटर ने भी अपना एक फ्रेमवर्क दिया है जिसमें उन्होंने बताया है कि अगेन वही बात कि entrepreneurship does not take place in a vacuum, a whole host of factors determine how easy or difficult it is to start up a business. So GEM अपना नेशनल एक्सपर्ट सर्वे करते हैं और ये देखते हैं कि बेसिकली एक इकोसिस्टम कितना हेल्पफुल या कितना डिफ़िकल्टी क्रिएट कर सकता है किसी स्टार्टअप के लिए।
जेम बारह इंडिकेटर्स को देखता है फॉर डिफाइनिंग एन इकोसिस्टम, जो कि हैं financing for the entrepreneurs, government support and policies, taxes and bureaucracy, governmental programs, basic school entrepreneurial education and training, post school entrepreneurial training, R and D transfer, commercial and professional infrastructure, internal market dynamics, internal market openness, physical and service infrastructure, cultural and social norms. ये सारे सब सिस्टम्स हैं आपके इर्द गिर्द ऑपरेट कर रहे हैं और बीच में एज अ न्यूक्लियस आपका वो बिजनेस है। अगर अपनी स्क्रीन पर आप देख सकें तो जेम ने अपना जो इकोसिस्टम का कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क दिया हुआ है वो उसको इस तरह से डिफाइन करते हैं कि आपकी जो गवर्नमेंट है, आपकी मार्केट की ओपननेस है, फाइनेंशियल मार्केट्स हैं, टेक्नोलॉजी और आर एन डी इंफ्रास्ट्रक्चर, आपके मैनेजरियल स्किल्स, लेबर मार्केट और आपके जो इंस्टीट्यूशंस हैं बेसिकली वो हेल्प करते हैं कि आप स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेज या लार्ज एंटरप्राइजेज जो हैं वो इस्टेब्लिश करें। जब न्यू इस्टेब्लिशमेंट यानी कि नए बिजनेसेस शुरू होंगे तो इकोनॉमिक परफॉर्मेंस बेहतर होगी। लाइकवाइज अगर आपके पास जो ऑन्टरप्रेन्योरियल फ्रेमवर्क कंडीशंस हैं जनरल कंडीशंस के अलावा, उसके अंदर अगर हम मज़ीद इजाफा कर लें तो government policies, government programs, entrepreneurial education, R and D, legal infrastructure, internal market dynamics, internal market जिसे कहते हैं आपके बर्डन्स, आपके physical infrastructure, social and cultural values, तो वो इंक्रीज़ करती है आपकी ऑन्टरप्रेन्योरियल अपॉर्चुनिटीज़ को, इंक्रीज़ करती है, इन्हेंस करती है आपकी ऑन्टरप्रेन्योरियल कैपेसिटी को, आप मोटिवेट होती हैं, नए फर्म्स बनते हैं एंड अगेन आपकी जो ओवरऑल इकोनॉमिक इंडिकेशन है किसी भी मुल्क के इंडिकेटर्स जो हैं वो इम्प्रूव होते हैं। So that's how GEM define entrepreneurial ecosystem. हम इकोसिस्टम के बारे में ही बात करेंगे और ज़्यादा डिटेल में बात करेंगे, एक नई डेफिनेशन के साथ बात करेंगे, but in the next video.